खबर समझगत में आपका सवागत हैं मैं हूँ जितेंद्र जैन आईए नजर डालते हैं आज के कुछ मुख्य खबरों आमला योगेश डांगरे के गुड घाना मिल से भी तीन लोहे की शाफ्ट दू लोहे के रूला भी चोरी हो गए हैं सबब रफर्यादी की रिपोर्ट पर थाना आमला में अपरात करवांग 523 बटे 23 धारा 389 भादवी के तहत कायम कर विवेचना मिलिया गया है प्रकरण की गंभीरता को दर्श्टिकत रख श्रीमान पुलिस सदिक्षक मौदे बैतूल श्रीमान सिधार चौदर के द्वारा आ इरिक्षन किया गया और अग्यात आरोपियान की पातासाजी है तो पुलस्ताना आमला की टीम गठित कर पतासाजी में लगाया गया था जो मुगवीर की सूचना एवं तक्नीकी साक्ष के अधापर रवी यादव पिता नौखेलाल यादव उम्र 20 साल निवासी ग्राम माह होली एवं राज यादव पिता बलराम यादव उम्र 19 साल निवासी माहोली को अभी रक्षा में लेकर हिकमत अमली से पूस्ताज की गई तो उक्त दोनों ने गवाओं के समक्ष गुड़ घाना मिले से लोहे के कीमती पार्ट अपने साथ ही शुभम सोनी पिता राजकुमा सोनी उम्र 29 साल निवासी कसारी महला आमला के साथ मिलकर चोरी करना और वहन क्रमांग मारूती वैन क्रमांग MP48 MZ6931 में रखकर आमला लाकर कबाड़ी शेख जुनेद पिता अब्दुल भाब उम्र 41 साल निवासी बाड़ नंबर 3 आमला को बेचना सुईकार किया जो आरोपी गंट रभी यादव, राज यादव, शुभम सोनी और शेख जुनेद को गिरफतार का माननी नियाले पेश किया गया है आमला से खबर समय जगत के लिए हरी प्रसाद गोहे की रपोर्ट